Hello friend, welcome to Y2 study. आज दोस्तों इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं वर्ग और वर्गमूल, यानी कि दोस्तों आज मैं आपको शॉर्ट ट्रिक द्वारा वर्ग निकालना और वर्गमूल निकालना आसानी से सिखाऊंगा। इसलिए दोस्तों आप लोग हमारे वीडियो पर अंत तक बने रहना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर दोस्तों आप लोगों ने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कृपया ज़रूर से चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही शॉर्ट ट्रिक मैं इस वीडियो यानी कि इस चैनल पर अपलोड करता हूं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों आज का पहला प्रश्न क्या दिया है, यानी कि आज का पहला प्रश्न दिया है 94 यानी कि चौरानवे का हमें निकालना है वर्ग। तो देखिए दोस्तों इसके लिए शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसका शॉर्ट ट्रिक होगा दोस्तों, सबसे पहले हम 9 और 4 यानी कि दोस्तों यहाँ पर 9 और गुणा 4 करेंगे और निकालना है हमें वर्ग, तो गुणा कर देंगे 2 से। तो यह दोस्तों कितना हो गया, यह हो गया चार नौवाई छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर यानी कि सेवेंटी टू, यानी कि दोस्तों सेवेंटी टू को हम ऐसे ही रहने देंगे। अब उसके दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, हम चार का वर्ग करेंगे, यानी कि चार का वर्ग करेंगे कितना होगा, यहाँ से हो गया दोस्तों सोलह। उसके बाद हम नौ का वर्ग करेंगे तो नौ का वर्ग कितना होगा, नौ नौवा इक्यासी। दोस्तों आपको चार का वर्ग नौ का वर्ग तो आता ही होगा दोस्तों। तो देखिए उसके बाद अब हम इस बहत्तर को दाहिनी तरफ से यानी कि पीछे से एक अंक छोड़कर ऐड कर देंगे, यानी कि दोस्तों जोड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे दो, यहाँ पर लिखेंगे सात। अब इसे जोड़ेंगे दोस्तों तो यह हो गया छः, एक और दो मिलाकर तीन और सात और एक मिलाकर आठ, और आठ था तो आठ ऐसे रहने देंगे। यानी कि दोस्तों यह हो गया हमारे पास अट्ठासी छत्तीस, यानी कि आठ हज़ार आठ सौ छत्तीस होगा हमारा नाइन्टी फोर यानी कि चौरानवे का वर्ग दोस्तों। तो यह आपको सिर्फ पाँच सेकंड में आप इसे आसानी से हल कर सकते हैं अगर आप इस पर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अगला दिया है एट्टी फाइव यानी कि पचासी का वर्ग निकालना है हमें। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले आठ और पाँच का गुणा करेंगे, उसके बाद दो का गुणा लगा देंगे। तो यह कितना हो गया, आठ पंचे चालीस और चालीस दूनी अस्सी, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हो गया अस्सी। अब इस अस्सी को हम ऐसे ही रहने देंगे। अब आगे देखिए दोस्तों, पहले हम करेंगे पाँच का वर्ग। तो देखिए पाँच का वर्ग क्या होगा, पच्चीस होगा दोस्तों। अब आठ का वर्ग करेंगे, आठ अठाई चौंसठ। अब देखिए दोस्तों एक अंक छोड़कर दाहिनी तरफ से यानी कि इकाई अंक को छोड़कर हम अस्सी को ऐड कर देंगे। तो यहाँ से अस्सी को जोड़ेंगे तो क्या होगा, यह हो गया पाँच दो आठ चार बारह, हासिल बचा एक, छः एक सात, यानी कि यहाँ से हो गया दोस्तों बहत्तर पच्चीस, यानी कि सात हज़ार दो सौ पच्चीस हमारा राइट उत्तर दोस्तों। देखिए दोस्तों पचासी को आप एक ट्रिक से और आसानी से हल कर सकते हैं, जिसके अंत में पाँच दिया हो, यानी कि दोस्तों इसका यानी कि इसका मैं आपके पास अगले यानी कि अगले क्लास में इसके लिए भी वीडियो बना दूंगा, जिसके अंत में यानी कि इकाई अंक पाँच दिया हो उसका वर्गमूल और भी आसानी से निकाला जा सकता है। तो देखिए दोस्तों अगला दिया है सिक्सटी टू यानी कि बासठ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, छः और दो का गुणा करेंगे, उसके बाद फिर दो का गुणा लगाएंगे, तो यह हो गया छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस। दोस्तों इस चौबीस को हम साइड में लिख लेते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों दो का वर्ग करेंगे, दो का वर्ग कितना होगा, चार होगा दोस्तों, लेकिन हमें लेना है दो अंक, तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ा देंगे दोस्तों। अब देखिए छः का वर्ग करेंगे तो छत्तीस होगा। अब देखिए इस चौबीस को जो हमने चौबीस ज्ञात किया था इसे हम एक अंक छोड़कर ऐड कर देंगे दोस्तों, तो यह हो गया चार चार छः दो आठ और तीन, यानी कि अड़तीस चौवालीस, यानी कि तीन हज़ार आठ सौ, तीन हज़ार आठ सौ चौवालीस होगा हमारा राइट उत्तर दोस्तों। तो फिर चलिए दोस्तों हमने वर्ग निकालना आसानी से सीख लिया, अब सीखेंगे हम वर्गमूल ज्ञात करना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर वर्गमूल हम कैसे आसानी से ज्ञात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया है दोस्तों आठ हज़ार आठ सौ छत्तीस, यानी कि यही जो हमने पहले उसका वर्गमूल यानी कि वर्ग निकाला था उसी का हम फिर वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो देखिए दोस्तों एक से नौ तक आपको जीरो से लेकर नौ तक वर्ग निकालना आता होगा दोस्तों। तो देखिए हमारे पास लास्ट में क्या दिया है दोस्तों, लास्ट में दिया है छः। अब हम देखेंगे कि लास्ट में छः किसके पास होता है, यानी कि देखिए दोस्तों हमारे पास होगा लास्ट में छः, छः के पास यानी कि छः छत्तीस और चार के पास, यानी या, यानी कि दोस्तों यहाँ से हो गया चार और छः, यानी कि इसके ही लास्ट में हमारा चार के लास्ट में और छः के लास्ट में ही छः आएगा। उसके बाद दोस्तों देखिए दो अंक हम छोड़ देंगे, यानी कि यहाँ से दोस्तों हम अट्ठासी छत्तीस का वर्ग वर्गमूल निकालेंगे तो चार और छः, यानी कि चार का वर्ग करेंगे तो सोलह होगा जिसके लास्ट में छः आएगा, और छः का वर्ग करेंगे दोस्तों तो छत्तीस होगा जिसके लास्ट में फिर छः आएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हम दो अंक छोड़ देते हैं, यानी कि दाहिनी तरफ से दो अंक छोड़ने के बाद बचेगा हमारे पास अट्ठासी। अब देखिए इस अट्ठासी के पहले यानी कि इस अट्ठासी के पहले किसका वर्ग आएगा दोस्तों, इसके बाद तो आएगा हमारे पास नौ का वर्ग, यानी कि अट्ठासी के पहले आएगा नौ का वर्ग, नौ नौ इक्यासी, और अट्ठासी के बाद आएगा दोस्तों दस का वर्ग यानी कि सौ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अंतर हो गया सात का और यहाँ पर अंतर हो गया दोस्तों बारह का। अब देखिए अंतर कौन सा नज़दीक है, यानी कि कम वाला दोस्तों अंतर नज़दीक है, तो यहाँ से हम लेंगे कम वाली संख्या यानी कि चार को दोस्तों। अब देखिए उसके बाद छोटी संख्या को हम वैसे ही लिख देते हैं, तो यहाँ से हो गया दोस्तों नाइन्टी फोर ही हमारा राइट उत्तर जो हमने यहाँ पर पता किया था दोस्तों। इसी तरीके से दोस्तों आप इसका और इसका वर्गमूल निकाल कर हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं आता तो हमें कमेंट में भी यह ज़रूर बताइएगा, जिससे कि मैं अगले वीडियो में इन दोनों का वर्गमूल आपको अच्छे से बता दूं। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अगले क्लास में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ दोस्तों।